YouTube ऐप पर घंटी बजाओ और Khabrain Abhi Tak की हर खबर की अपडेट पाओ।
और अब बात सीतापुर के गाँव मलिहाबाद में शुगर मिल के कार्यालय पर किसानों के साथ मार पिटाई का मामले की। जी हां, मार पिटाई का मामला सामने आया है। घायल किसानों का इलाज के लिए अस्पताल भर्ती करवाया गया है। दरअसल ये किसान अपने गन्ने की तुलाई के लिए गए थे। जब दो दिन बाद भी किसानों के गन्ने की तुलाई नहीं हुई तो किसानों ने कारण पूछा। इस पर क्रय केंद्र के बदमाशों ने किसानों के साथ मारपीट की है। गन्ने को पहले तुलवाने के लिए अड़े किसानों की लाठी डंडों से जमकर पिटाई की गई और ईंट पत्थर भी बरसाए गए। हद तो तब हो गई जब दबंगों ने अवैध असलहों से फायरिंग भी की। इस दौरान दबंगों ने किसानों की दो मोटरसाइकिलों को कब्जे में ले लिया। सूचना पाकर पुलिस मौके पर वहाँ पहुँची, लेकिन तब तक बदमाश फरार हो चुके थे। तो आपको बता दें, किसानों के साथ दुर्दशा का एक मामला सामने आता है। समझ नहीं आता है कि सरकार कहां सोई है। पूरे देश से हर जगह से किसानों पर कहीं ना कहीं बर्बरता की जाती है। यहां पर गन्ना तुलाई की एक मुद्दा सामने आया है, जहां पर दो दिन बाद भी गन्ने की तुलवाई नहीं हुई थी। बजाय उनकी समस्या सुनने के जो कि लोग हैं वहां पर, उन्होंने किसानों के साथ दबंगई की थी, जो कि कंपनी के लोग थे। किसानों के साथ मारपीट की, बदमाशों ने किसानों की मोटरसाइकिल तक को कब्जे में ले लिया और उसके बाद पुलिस को इन्फॉर्म किया जाता है। पुलिस वहाँ पर पहुँचती है, लेकिन तब तक जैसे कि हमला चला आता है, बदमाश पहले ही फरार हो जाते हैं। दो दिन बाद भी तुलवाई नहीं हुई, जिसमें किसानों ने मांग की कि उनकी तुलवाई की जाए, उनके गन्ने की तुलवाई की जाए, लेकिन किसानों को यहाँ पर दबंगई का सामना करना पड़ता है। किसानों के साथ मारपीट की जाती है, लेकिन किसान महज अपनी गन्ना तुलाई चाहते थे। किसानों ने जो अपनी मेहनत की है वो उसका एक कार्य केंद्र में एक तुलवाई करवाना ही चाहते थे ताकि उन्हें उनका उचित श्रम मिल सके, लेकिन यहाँ पर कोई उनकी तुलवाई नहीं हुई। उल्टा किसानों को मारपीट का सामना करना पड़ा, दबंगई का सामना करना पड़ा। तो दो दिन बाद भी किसानों की समस्या को कोई सुनने वाला नहीं है। राजनीतिक गलियारों में किसानों के नाम का मुद्दा खूब उठाया जाता है, लेकिन सवाल ये उठता है कि आखिरकार किसान इस बर्बरता का शिकार क्यों होते हैं, कैसे होते हैं, जब किसानों के नाम पे ही सियासी रोटियाँ सेकी जाती है। दो दिन बाद भी गन्ने की कोई तुलवाई नहीं होती है। किसानों का कसूर महज इतना था कि वो तुलवाई की मांग करते हैं, लेकिन जब वो तुलवाई की मांग करते हैं तो उन्हें सामना करना पड़ता है क्रय केंद्र की दबंगई का। उनसे दबंगई की जाती है, बदमाशों के द्वारा उनसे मारपीट की जाती है। यहां तक कि किसानों की आप बीती अगर सुनने पर आए तो उनकी मोटरसाइकिल को भी कब्जे में ले लिया जाता है। उसके बाद पुलिस को इत्तला की जाती है, पुलिस वहां पर पहुंचती है, लेकिन तब तक बदमाश फरार हो जाते हैं।
और अब बात मऊ की, जहाँ पर गुस्साए ग्रामीणों ने पुलिस थानों के घेराव करने का मामला सामने आया है। दरअसल पूरा मामला गाँव लौकीपुर का है, जहाँ कुछ दबंगों ने मासूम की हत्या कर दी और पुलिस ने शिकायत के बावजूद कोई कार्रवाई नहीं की। पुलिस के इस लापरवाही से गुस्साए ग्रामीणों ने पुलिस थाने का घेराव किया और जमकर नारेबाजी भी की, साथ ही आरोपियों को गिरफ्तार करने की मांग भी की।